हेलो साथियों, नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही खास वीडियो जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश का प्रशासन, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ हिमाचल प्रदेश। जी हाँ साथियों, पूरे एक घंटे की वीडियो में हम पूरा चैप्टर कवर करने वाले हैं। ना सिर्फ वीडियो में आप समझेंगे कि हिमाचल प्रदेश का जो प्रशासन है उसका विस्तार प्रसार कैसे हुआ, इसके अलावा मैं फैक्ट्स के साथ में आपको बताने वाला हूँ कौन कौन सी चीज़ें आपको याद रखनी है, एग्जाम ओरिएंटेड बताने वाला हूँ, ठीक है। ट्रिक्स भी बीच में बताऊंगा कि क्या कौन सी चीज़ आपको किस तरह से याद रखनी है। तो कुल मिलाकर आप ऐसे समझिए, अगर आपने वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरे लास्ट तक वॉच किया तो आपके लगभग हर एग्जाम में, चाहे वो कोई एग्जाम हो, कम से कम पाँच से लेकर छः नंबर ईजिली सिक्योर हो जाएंगे। इस वीडियो को देखने के बाद आपको फिर से हिमाचल प्रदेश प्रशासन की कोई भी और वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे आप जानते हैं साथियों कि अपकमिंग एग्जाम हिमाचल प्रदेश पुलिस का होने वाला है, ओके, हिमाचल प्रदेश पुलिस का होने वाला है। इसके अलावा hp tet भी होने वाला है नेक्स्ट मंथ में। इसके साथ साथ जितने भी अन्य एग्जाम होते हैं, चाहे वो H P S S C Hamirpur board का हो या शिमला बोर्ड का हो या किसी भी अन्य स्तर का जिसमें हिमाचल प्रदेश का gk आता है, उसके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। खासकर प्रशासन, सबसे पहले हम अपनी सीरीज़ को प्रशासन चैप्टर से क्यों करवा रहे हैं, क्योंकि गाइज प्रशासन सबसे ईजी चैप्टर है, सबसे ईजी सेक्शन है। जो हिमाचल प्रदेश की हिस्ट्री है, जियोग्राफी है, कल्चर है, है ना, या इकोनॉमिक्स है, जो अर्थव्यवस्था है, उनमें सबसे इजी चैप्टर जो है मुझे पर्सनली वो प्रशासन लगता है, क्योंकि क्या छोटा सा चैप्टर है, अगर इसको आप स्टोरी के रूप में समझेंगे, जैसा कि मैं आपको वीडियो में आगे समझाने वाला हूँ, आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, तो बिल्कुल ईजिली ये जो है याद रह जाता है। तो ओके, तो I hope आप समझ ही रहे होंगे कि इतनी लंबी वीडियो क्यों बनी है, क्योंकि पूरे फैक्ट्स बताए हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है गाइज, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगने के साथ साथ आप इसमें इंजॉय करेंगे तो आप अपनी कमेंट सेक्शन में सुजेशन ज़रूर दें कि क्या हमें ये सीरीज़ जो है वो आगे भी कैरी फॉरवर्ड करनी है। अगर हमें लगता है कि आपके कमेंट से आपका अच्छा रिस्पांस मिल रहा है तो आपके सहयोग से हम नेक्स्ट वीडियो भी ज़रूर लेके आएंगे, जिसमें कि हम इसी हिमाचल प्रदेश के प्रशासन के जो टॉप फिफ्टी क्वेश्चन होंगे उनको हम डिस्कस करेंगे। तो ओके गाइस, चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। ठीक है, तो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को देश को स्वतंत्रता मिलने पर भी यहाँ के शासक आसानी से जनता के हाथों में सत्ता सौंपने से इनकार कर रहे थे। लेकिन आपको जो इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी है वो रखनी है ठियोग। गाइज, ठियोग के जो राजा है उनने सबसे पहले भारत की लोकतंत्र सरकार में अपना विलय करवाया था। क्वेश्चन इस तरह से आता है कि स्वतंत्र भारत में शामिल होने वाली हिमाचल प्रदेश की सर्वप्रथम रियासत कौन सी थी? तो गाइज वो थी ठियोग। ठीक है, तो जो ठियोग के राजा थे उन्हें सत्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, आप जानते हैं कि हमारे देश को इंडिपेंडेंस जो है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मिली थी, तो उसके दो दिन बाद ही हिमाचल प्रदेश की ठियोग रियासत, हिमाचल प्रदेश की ठियोग रियासत गाइज ऐसी रियासत थी, देश प्रदेश की पहली रियासत थी जिसने अपना विलय लोकतंत्र सरकार जो इंडिया में अपना पहले विलय करवाया था। गाइस ये क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है, जो साथी H P S S C Hamirpur के एग्जाम, किसी भी एग्जाम कॉम्पिटिटिव एग्जाम के प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ कि जो ठियोग रियासत है बहुत बार पूछा जा चुका है कि हम हिमाचल प्रदेश की वह कौन सी पहली रियासत थी जिसका विलय सर्वप्रथम किया गया था भारत में, यानी कि भारत की लोकतंत्र सरकार इन मतलब अल्टरनेटली तो ये मतलब हुआ ना इसका कि लोकतंत्र सरकार यानी कि इंडिया में, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके साथ ही देखिए यहाँ पे लिखा भी है कि ठियोग भारतीय संघ में विलय होने वाली पहली हिमाचल रियासत थी। उसके बाद जो आपको यहाँ पे दिख रहा है हिमाचल की अस्थायी सरकार बनाई गई थी, क्योंकि आप जानते हैं कॉन्स्टिट्यूशनी जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है वो भी उस दौरान बन रहा था, तो उस टाइम एक अस्थायी सरकार बनाई गई थी। तो आपको इसमें कुछ याद रखना, आपको एक नाम रखना है याद, शिवानंद रमोल का। क्वेश्चन इस तरह से बनता है कि जो हिमाचल प्रदेश में प्रथम अस्थायी सरकार बनी थी 26 जनवरी 1948 को, उस समय किसे प्रधान नियुक्त किया गया था, मतलब चीफ, क्योंकि उस टाइम जो शिवानंद रमोल थे ये सीएम के इक्वल ही पावर इनकी थी। तो ये आपको इस तरह से याद रखना है कि अस्थायी सरकार के समय शिवानंद रमोल जी को प्रधान चुना गया था। गाइस बहुत सारे साथी जो है वाई एस परमार जो कि हिमाचल प्रदेश के प्रथम सीएम थे, उन, उन उनका भी ऑप्शन में नाम दिया जाता है, तो बहुत सारे इस पर टिक करके आते हैं। लेकिन गाइस आपको ध्यान रखना है जो वाई एस परमार जी है वो अस्थायी हिमाचल सरकार के प्रधान नहीं थे, बल्कि शिवानंद रमोल जी थे। ओके, तो आई होप आपको ये क्लियर हो गया। साथियों इस वीडियो में आपको एग्जाम ओरिएंटेड बिल्कुल ऐसे फैक्ट्स बताने वाला हूँ जो एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट रहते हैं। बाकी तो आप बुक से खुद भी पढ़ सकते हैं। मैं आपको सिर्फ और सिर्फ अपने एक्सपीरियंस से और जो हम हमने जो प्रीवियसली प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर होते हैं, खासकर H P S S C Hamirpur जो बोर्ड कंडक्ट करवाता है, चाहे वो किसी भी स्तर पे, या जो शिमला बोर्ड करवाता है, उसमें जो क्वेश्चन आए होते हैं उसके आधार पे आपको चीज़ें बता रहे हैं। ओके, आई होप कि आप समझ रहे होंगे। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश का नामकरण, तो ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इसमें आपको एक चीज़ याद रखनी है कि जो सम्मेलन हुआ था बघाट में हुआ था ये, ठीक है, सोलन में पड़ता है ये, तो इसमें बघाट के राजा जो दुर्गा सिंह जी है इन्होंने इसकी अध्यक्षता की थी। पढ़ लेते हैं इसको ताकि आपको ज़्यादा अच्छी तरह से समझ आए। हिमाचल प्रदेश का नामकरण 26 से 28 जनवरी 1948 ईस्वी में प्रजामंडल और रियासतों के राजाओं का सम्मेलन सोलन के दरबार हॉल में हुआ। इस सम्मेलन की अध्यक्षता बघाट के राजा दुर्गा सिंह ने की। इस सम्मेलन में सभी पहाड़ी रियासतों ने हिमाचल प्रदेश का नामकरण किया। तो गाइस जब ये सभा हुई जिसमें कि जनता के जो नुमाइंदे थे, जिनको प्रजामंडल के सदस्यों के रूप में जाना जाता था, और रियासतों के जो कुछ एक राजा थे उस समय, उनके मध्य जो है इस तरह की एक मीटिंग हुई, है ना। तो इस मीटिंग में निर्णय किया गया था कि, हालांकि मैं आपको बताना चाहता हूँ जो वाई एस परमार जी थे प्रजामंडल के सदस्य, उन्हें हिमाचल प्रदेश ना, जो हिमाचल प्रदेश अभी वर्तमान में हिमाचल प्रदेश का नाम है, इसको ना स्वीकार करके हिमाचल प्रांत के रूप में नाम दिया गया था। लेकिन बाद में जो है हिमाचल प्रदेश ही डिसाइड किया गया इस मीटिंग के बाद, और हिमाचल प्रदेश के रूप में ही जाना जाना लगा जब 15 अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को इसकी स्थापना की गई। तो इसमें जो कुल मिलाकर इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है दुर्गा सिंह की, ये नाम आपको याद रखना है। जैसे आपको शिवानंद रमोल याद रखना कि अस्थायी सरकार के प्रधान थे, उसी तरह से आपको याद रखना है कि जब सोलन के बघाट में प्रजामंडलों और रियासतों के राजाओं के मध्य दरबार हॉल में मीटिंग हुई, मतलब हिमाचल प्रदेश के नामकरण को लेकर, तो उसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो राजा दुर्गा सिंह। जो राजा दुर्गा सिंह है ये बघाट के राजा थे, तत्कालीन जो है का सोलन, सोलन जो कालांतर में सोलन है उसी का पुराना नाम मतलब बघाट का ही क्षेत्र था। तो दुर्गा सिंह वहाँ के राजा थे, उन्होंने इसकी अध्यक्षता की थी। तो ओके, तो ये आपको याद रखना है। सुकेत सत्याग्रह है, सुकेत सत्याग्रह आपको याद रखना है कि अठारह फरवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को नेताओं और जनता की रियासतों के भारत में विलय को लेकर सत्याग्रह करने पे हुआ था, क्योंकि जो सुकेत के राजा थे वो जो है इंडिया पे अपनी रियासत का विलय नहीं करवा रहे थे, है ना। तो जो पंडित पदम जी देव जी थे उनके नेतृत्व में जो है कुछ आंदोलन किया गया। शर्त यह थी कि जो सुकेत रियासत है उसका भी अन्य रियासतों की तरह, जो अन्य पहाड़ी रियासतें थी, है ना, उनकी तरह जो है भारत में इसका विलय किराया जाए। तो जो है फिर पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को सुकेत को जो है हिमाचल में शामिल किया गया। तो ये क्वेश्चन जो आता है आपसे पूछा जाएगा ये सुकेत सत्याग्रह कब हुआ था, तो आपको याद रखना है अठारह फरवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को हुआ था। दूसरी चीज़ आपको याद रखनी है गाइज, क्वेश्चन इस तरह से बनता है कि जो सुकेत सत्याग्रह है इसका नेतृत्व किसने किया था, यानी कि सुकेत सत्याग्रह के नायक कौन थे, तो पंडित पदम देव थे। पंडित पदम देव ने ही इस, इस सुकेत सत्याग्रह को का नेतृत्व किया था। उसके बाद ही जो है सुकेत के राजा ने जो है मदद मांगी थी इंडिया से। तो कुल मिलाकर कहने का मतलब ये है कि जब ये सुकेत सत्याग्रह हुआ था पंडित पदम देव जी के नेतृत्व में, उसके बाद जो है सुकेत के राजा ने अपना विलय, अपनी रियासत का विलय भारतीय संघ में करवाया था, भारत देश में करवाया था। ओके, तो I hope आप समझ रहे हैं। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश का जन्म। आप जानते हैं कि जो हिमाचल प्रदेश की स्थापना पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हुई थी, बहुत ही लंबी राजनीतिक लड़ाई के बाद हुई थी इसकी स्थापना। ओके, इसमें गाइस जो आपको इंपॉर्टेंट चीज़ फैक्ट्स जो लर्न करने हैं वो है रियासतों को लेकर। क्वेश्चन इस तरह से बनता है गाइस, जब हिमाचल प्रदेश की, ऐसा तो नहीं है ना कि एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा कि हिमाचल प्रदेश की स्थापना कब हुई थी, क्योंकि तो बच्चे बच्चों को पता है कि भाई पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस का आंसर है, तो ऐसा ना ही पुलिस में आएगा जो भी अपकमिंग एग्जाम है ना पुलिस का भाइयों, तो उसमें आप बिल्कुल भी ये ना कि इतना ईजी क्वेश्चन आएगा, है ना। इतना क्वेश्चन अगर आएगा भी तो आपको खुश नहीं होना, बल्कि आपको मेरे हिसाब से खुश नहीं होना, because ये तो सभी को आता है। तो क्वेश्चन अगर डिफिकल्ट होंगे तो उसमें मेरिट भी लो जाती है, अगर क्वेश्चन ईजी होंगे तो मेरिट हाई जाती है, तो क्या ना, तो आपको ज़्यादा जो डिफिकल्ट चीज़ें है ज़्यादा डीप में पढ़ना है। तो गाइज क्वेश्चन यहाँ से इस तरह का बनता है, जो हिमाचल प्रदेश का सबसे पहले तो टोटल कितनी रियासतें थी, तीस रियासतों को कुल मिलाकर तीस रियासतों को मिलाकर हिमाचल प्रदेश का निर्माण किया गया था, तीस रियासतें। ओके, तो अब क्वेश्चन इस तरह से बनता है कि जो तीस रियासतें थी उसमें से पहाड़ी रियासतें यानी कि हिमाचल प्रदेश की कितनी रियासतें थी, तो छब्बीस रियासतें हिमाचल प्रदेश की थी और चार रियासतें जो है पंजाब की थी। गाइस अगर आपको पता नहीं है तो आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, जो हिमाचल प्रदेश है जो एक पहाड़ी राज्य वर्तमान में है, वो पहले पंजाब या पेप्सू जो पंजाब राज्य है वर्तमान में उसका ही हिस्सा था। तो जब पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हिमाचल प्रदेश की स्थापना की गई एक पहाड़ी राज्य के तौर पर, तब जो है हिमाचल प्रदेश की पहाड़ी राज पहाड़ी रियासतें कितनी थी, छब्बीस थी, जबकि पंजाब की चार रियासतों को इसमें मिलाया गया था। कुल तीस रियासतें थी, जिसमें कि छब्बीस जो है पहाड़ी रियासतें थी और चार जो है वो पंजाबी पहाड़ी रियासतें थी, यानी कि चार जो है पंजाब से ली गई थी, जबकि छब्बीस जो है हिमाचल प्रदेश की रियासतें थी। और इसके साथ ही आपको एक और इम्पोर्टेंट चीज़ रखने की, जब हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ था उस समय मात्र चार जिले थे। चार जिले कौन कौन से थे? चंबा था, मंडी था, महासू था और सिरमौर था। ओके, शायद बहुत सारे साथियों को ये चीज़ पता भी होगी, लेकिन जिनको पता नहीं उनको मैं बता दूं चार जिले कौन कौन से थे: चंबा, मंडी, महासू और सिरमौर। गाइज यहाँ पे आपको बिल्कुल एक चीज़ इंपॉर्टेंट रखनी है याद कि महासू जो है, जो वर्तमान में कालांतर में महासू को जो है शिमला जिला के रूप में जाना जाता था, तो आपको एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन दिया हुआ कि इनमें से कौन सा जिला जो है गठन हिमाचल प्रदेश का जब गठन हुआ उस समय नहीं था, तो वहाँ पे शिमला भी दिया होगा, तो आपको शिमला टिक नहीं करना है, क्योंकि गाइज उस समय शिमला का जो नाम है 1971 में शिमला महासू को ही चेंज करके शिमला बनाया गया था। मैं आपको अभी वीडियो में आगे बताऊंगा महासू और सोलन को करके शिमला बनाया गया था कैसे, वो आप वीडियो में आगे समझेंगे। लेकिन अभी के लिए आपको इतना याद रखना है कि पेपर में जो है चारों ऑप्शन दिए होंगे, ठीक है, और महासू की जगह शिमला दिया होगा, एक आधा ऑप्शन और दिया होगा। तो गाइज अगर शिमला होगा तो शिमला वहाँ पे टिक करना है आपने, क्योंकि शिमला उस समय डिस्ट्रिक्ट नहीं था, समझ रहे हैं ना। हालांकि आपको पता है कि महासू जो है शिमला का पुराना नाम है, महासू था तो मतलब शिमला था। लेकिन साथियों आप इस बात को समझिए कि उस समय जब गठन किया गया था उस समय महासू का नाम जो है, शिमला जिला का नाम महासू था, तो इसलिए एग्जाम में जब क्वेश्चन आएगा तो उसको आप सोच समझ के आपको करना है। I hope आप, आप समझ रहे होंगे। तो चार जिले कौन कौन से थे? चंबा, मंडी, महासू और सिरमौर। ओके, तो इसके साथ ही आपको एक और चीज़ भी इंपॉर्टेंट यहाँ पे याद रखनी है कि जब गठन हुआ तो उसके उस समय हिमाचल प्रदेश की जो तहसीलें थी वो चौबीस तहसीलें थी, जबकि दो उप तहसीलें थी, है ना। तो आपको कुल मिलाकर याद रखना है कि तीस रियासतों में से छब्बीस रियासतें हिमाचल प्रदेश की थी, चार पंजाबी स्टेट स्टेट रियासतें थी, जबकि चौबीस तहसीलों में से दो उप तहसीलें थी, छब्बीस थी टोटल, चौबीस तहसीलें जबकि दो उप तहसीलें थी। हिमाचल प्रदेश का क्षेत्रफल जो वर्तमान में आप सभी जानते हैं कि पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर वर्ग स्क्वायर किलोमीटर था है वर्तमान में ना इतना पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर, लेकिन इसको तो एग्जाम में कोई पूछने वाला नहीं है इतना ईजी। लेकिन ज़रूर आपसे ये पूछा जा सकता है कि जब हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ उस समय हिमाचल प्रदेश का क्षेत्रफल कितना था, तो गाइस आपको याद रखना है सताईस हज़ार वन सिक्सटी नाइन स्क्वायर किलोमीटर, यानी कि आपको सिंपली मोटे मोटे तौर पे याद रखना है कि लगभग सताईस हज़ार स्क्वायर किलोमीटर था, यानी कि आधा, लगभग लगभग आप आधा मान सकते हो इतना उस समय था। क्योंकि उस टाइम डिस्ट्रिक्ट भी तो देखो ना आप साथियों कितने थे, मात्र चार थे, है ना। नाइनटीन सेवेंटी वन में पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर हो गया और उस टाइम जो है डिस्ट्रिक्ट भी बारह बन गए थे हिमाचल प्रदेश में। कैसे बने थे उसको आप अभी आगे धीरे धीरे से समझेंगे। ओके, नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट आप ये भी जान लीजिए कि पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को जब हिमाचल प्रदेश की स्थापना की गई तो किस तरह का उसको दर्जा दिया गया था। आप जानते हैं कि जो उन्नीस सौ इकहत्तर में पूरा पूर्ण जो फुल स्टेटहुड डे है वो कब मनाते हैं हम, पच्चीस जनवरी नाइनटीन सेवेंटी वन में। तो उन्नीस सौ इकहत्तर में पूर्ण राज्य बना, तो उससे पहले हिमाचल प्रदेश क्या क्या था, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही अलग अलग तरीके से पूछा जाता है कि कब जो है गौ श्रेणी का राज्य बना, कब मुख्य आयुक्त क्षेत्र बना, कब यूनियन टेरिटरी बनी मतलब केंद्र शासित बना, कब पूर्ण राज्य बना, ये पक्का ही पूछ लेते हैं कहीं ना कहीं, कभी ना कभी पूछ लेते हैं अलग अलग तरीके से। तो आपको कन्फ्यूजन नहीं होना, मैं आपको बिल्कुल सहज तरीके से बताने वाला हूँ। ओके, तो सबसे पहले गाइज आपको याद रखना है कि जब हिमाचल प्रदेश की स्थापना हुई 15 अप्रैल 1948 को, उस समय जब हिमाचल प्रदेश को बनाया गया वो एक मुख्य आयुक्त क्षेत्र था जिसको चीफ कमिश्नर प्रोविंस एरिया कहते थे, चीफ कमिश्नर प्रोविंस एरिया, ठीक है। यानी कि एक ऐसा क्षेत्र जो ना ही केंद्र शासित प्रदेश हो ना ही पूर्ण राज्य हो, ठीक है, वो एक मतलब एक स्पेशल कैटेगरी का क्षेत्र बनाया गया था जिसको मुख्य आयुक्त क्षेत्र बना कहते थे। इसके जो चीफ थे वो तीन बनाए थे। सबसे पहले आपको याद रखना है कि जब ये मुख्य आयुक्त क्षेत्र बना था ये कब से कब तक बना, तो ये 1948 से उन्नीस सौ इक्यावन तक बना था, तीन साल बना है ना, 1948 से इक्यावन, तो तीन साल बना। तो इसमें तीन जो जो हमारे मुख्य आयुक्त है वो तीन थे। तीन कौन कौन थे, थे? पहले एन सी मेहता जी बने, फिर ई पी मून बने, यहाँ पे मूल लिखा है गाइज, मून है इनका नाम, ई पी मून, ठीक है, और भगवान सराय। तो गाइज ये जो तीन नाम आपको दिख रहे हैं ये हिमाचल प्रदेश के मुख्य मुख्य आयुक्त रहे हैं, चीफ प्रोविंस जो रहे हैं ये, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ आपको याद रखना है कि 15 अप्रैल 1948 को हिमाचल प्रदेश जब बना था वो क्या बना, मुख्य आयुक्त क्षेत्र बना था। और ये कब से कब तक रहा, 1948 से उन्नीस सौ इक्यावन तक रहा। और 1948 से उन्नीस सौ इक्यावन के दौरान यहाँ पे तीन मुख्य आयुक्त रहे। कौन कौन रहे, सबसे पहले एन सी मेहता रहे, फिर ई पी मून रहे, फिर भगवान सराय जी रहे। ओके, क्वेश्चन इस तरह का बहुत बार बनता है कि हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्य आयुक्त कौन थे, तो गाइज प्रथम मुख्य आयुक्त एन सी मेहता थे, जिनने कुछ एक एग्जाम दिए, उनको पता भी है कि एन सी मेहता वाला क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आया है, तो अब कंफ्यूज नहीं होना है। गाइज अगर दूसरा पूछे तो ई पी मून था, तीसरा भगवान सराय। हालांकि इनको बहुत ही कम रेयर चांस है, zero point zero five percent, अगर आपको इनको याद नहीं रह रहा या नहीं रह सकते या तो जरूरी नहीं है, लेकिन एन सी मेहता का तो आपको बहुत ही ज़रूर याद रखना है क्योंकि ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, है ना। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, माफ़ कीजिएगा, नेक्स्ट सेगमेंट की ओर बढ़ते हैं। गाइज अगर आपको कुछ वीडियो में मिस्टेक फील हो रही हो तो उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ, क्योंकि बहुत दिनों के बाद हम फिर से आपके लिए सीरीज़ लेकर आए हैं, तो हो सकता है कि कुछ एक मिस्टेक हो रही है, तो उसके लिए हाथ जोड़कर मैं क्षमा चाहता हूँ। नेक्स्ट है कि हिमाचल प्रदेश 1948 से उन्नीस सौ इक्यावन तक क्या रहा, मुख्य आयुक्त क्षेत्र रहा, ये तो आपको पता है। लेकिन गाइज उन्नीस सौ इक्यावन में हिमाचल प्रदेश को गौ श्रेणी का राज्य बनाया गया। साथियों सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जब ये समय चला था, ठीक है, जब कॉन्स्टिट्यूशन चला था, मतलब उन उन्नीस सौ पचास पचपन का दशक, उस समय ए बी सी इस तरह के स्टेट बनाए गए, जैसे A part, B part, C part, D part, इस तरह के राज्य बनाए गए। तो उसमें जो हिमाचल प्रदेश को गौ श्रेणी का राज्य बनाया गया था। तो आपको याद रखना है कि देखिए यहाँ पे भारतीय संसद ने उन्नीस सौ इक्यावन में गौ श्रेणी के राज्यों का अधिनियम पारित किया, जो मैं अभी आपको बता रहा था। उसी अधिनियम के अकॉर्डिंग हिमाचल प्रदेश को मुख्य आयुक्त क्षेत्र से हटाकर क्या बनाया गया, गौ श्रेणी का राज्य, यानी कि पार्ट सी स्टेट, इंग्लिश में इसको पार्ट सी स्टेट बोलते हैं। तो साथियों ये आपको रट्टा नहीं मारना यार, सिंपली आप समझो, देखो कैसे।
पंद्रह अप्रैल 1948 को क्या बना? हिमाचल प्रदेश बना, स्थापना हुई उस समय क्या बना? मुख्य आयुक्त क्षेत्र बना। अब सिंपल आपको याद रखना कब तक बना ये? उन्नीस सौ इक्यावन तक। उन्नीस सौ इक्यावन में भारत की सरकार ने ये अधिनियम पारित किया कि भाई राज्यों को ए बी सी पार्ट के हिसाब से हम जो है रखेंगे। तो अभ्यास है कि जो मुख्य आयुक्त क्षेत्र है हिमाचल प्रदेश को टर्मिनेट किया क्या, खत्म किया गया और उसके स्थान पर क्या किया गया, उसके स्थान पर गौ श्रेणी राज्य हिमाचल प्रदेश बनाया गया। एग्जाम में क्वेश्चन किस तरह का आता है, क्वेश्चन आएगा कि हिमाचल प्रदेश को किस वर्ष गौ श्रेणी का राज्य बनाया गया, बिल्कुल सिंपल ऐसा पूछेगा तो आपको याद रखने की उन्नीस सौ इक्यावन में बनाया गया। बाकी आपको इसमें कुछ याद नहीं रखना है। और इसके साथ ही एक चीज़ आपको याद रखना है कि अब जैसे मुख्य आयुक्त है, जैसे एन सी मेहता जी बने, पी मून बने और भगवान सराय बने, अब मुख्य आयुक्त के स्थान पर यहाँ पे उपराज्यपाल बनाया गया है ना, क्योंकि अब मुख्य आयुक्त की जो पोस्ट थी वो उसको टर्मिनेट किया गया, एलिमिनेट किया गया, खत्म किया गया, उसकी जगह उपराज्यपाल बनाया, बनाया गया। अब आपको जो इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी है कि एक मार्च उन्नीस सौ बावन को मेजर जनरल हिम्मत सिंह को हिमाचल प्रदेश का पहला उपराज्यपाल यानी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर बनाया गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, फिर से आप समझ लीजिए, हिमाचल प्रदेश का प्रथम उपराज्यपाल कौन था या किसे बनाया गया था, तो मेजर जनरल हिम्मत सिंह। आपको ये नाम बिल्कुल अच्छी तरह से याद रखना है, major general Himmat Singh, major general Himmat Singh. इसके साथ ही अगर आपको थोड़ा बहुत पता होगा तो एक नाम और कंफ्यूज करता है, एस चक्रवर्ती। एस चक्रवर्ती साथियों, एस चक्रवर्ती जी कौन थे? ये हिमाचल प्रदेश के प्रथम राज्यपाल थे, ठीक है, ये राज्यपाल थे जबकि ये उपराज्यपाल थे। अब राज्यपाल है, आप जानते हैं राज्यपाल जो होता है वो एक पूर्ण राज्य का होता है। तो पूर्ण राज्य हिमाचल प्रदेश कब बना था? उन्नीस सौ इकहत्तर में बना था। तो ऑब्वियस है जब उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद ही बनेंगे ना एस चक्रवर्ती, तो जो एस चक्रवर्ती है वो राज्यपाल थे और कब बने थे? उन्नीस सौ इकहत्तर में बने थे। जबकि जो मेजर जनरल हिम्मत सिंह है वो हिमाचल प्रदेश के प्रथम उपराज्यपाल है और ये कब बने थे? उन्नीस सौ बावन में बने थे, क्योंकि उस दौरान जो है हिमाचल प्रदेश पूर्ण राज्य नहीं था। और इसके साथ ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि उन्नीस सौ बावन में इनको उपराज्यपाल बनाया गया हिम्मत सिंह को। इसके साथ ही आपको ये याद रखना है कि उन्नीस सौ बावन में ही हिमाचल प्रदेश में प्रथम बार इलेक्शन हुए, वोटिंग हुई, जिसमें कि छत्तीस सीटों के लिए चुनाव हुए। बहुत इंपॉर्टेंट जो डीप क्वेश्चन एग्जाम होते हैं जैसे टीजीटी वगैरह पीजीटी, उसमें ये पूछ सकते हैं, हालांकि पुलिस में शायद ही पूछें। क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है कि हिमाचल प्रदेश में जब उन्नीस सौ बावन में सर्वप्रथम बार इलेक्शन हुए, ठीक है, चुनाव हुए, तो उस समय टोटल कितनी सीटें थी? थर्टी सिक्स। आप जानते हैं कि वर्तमान में सिक्सटी एट सीट्स है, है ना, अड़सठ सीट है। लेकिन उस समय जब फर्स्ट टाइम हिमाचल प्रदेश में इलेक्शन हुए तो कितनी सीटें थी? छत्तीस सीटें थी। छत्तीस सीटों में कांग्रेस को चौबीस सीटें मिली, यानी कि चौबीस सीटों के साथ कांग्रेस को बहुत बहुमत मिला और अपनी सरकार बनाई। और डॉक्टर वाई एस परमार को ही चौबीस मार्च उन्नीस सौ बावन को हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री के रूप में बनाया गया, है ना। तो आपको सिंपल याद रखना है कि उन्नीस सौ बावन में दो व्यक्तियों का नाम है आपको याद रखना है, एक जनरल हिम्मत सिंह जो कि हिमाचल प्रदेश के प्रथम उपराज्यपाल बने, और इसके साथ ही डॉक्टर वाई एस परमार जो कि चौबीस मार्च उन्नीस सौ बावन को हिमाचल प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री बने। ओके, और कितनी सीटों के लिए इलेक्शन हुए थे? छब्बीस सीटें, छब्बीस में से चौबीस सीटों के साथ कांग्रेस को बहुमत मिला और उन्होंने अपना सीएम जो है डॉक्टर वाई एस परमार जी को बनाया था। ओके, ये क्वेश्चन गाइस बहुत बार आ चुका है कि हिमाचल प्रदेश में प्रथम बार इलेक्शन कब हुए, तो जो बहुत सारे साथी उन्नीस सौ इकहत्तर को टिक मार के चले आते हैं, उन्नीस सौ इकहत्तर को टिक कर लें और चले आते हैं, लेकिन वो बिल्कुल गलत हो जाएगा सोचना है कि शायद उन्नीस सौ इकहत्तर में इलेक्शन हुए। तो गाइस आपको कन्फ्यूजन होना है, हालांकि जो इलेक्शन हुए थे सबसे पहले इलेक्शन उन्नीस सौ बावन में हुए थे। ओके, अब इसके बाद आपको एक डेट और याद रखनी उन्नीस सौ चौवन की। उन्नीस सौ चौवन में क्या होता है जो बिलासपुर था, बिलासपुर एक इंडिपेंडेंट रियासत थी, लेकिन उन्नीस सौ चौवन में एक जुलाई उन्नीस सौ चौवन में इसको हिमाचल प्रदेश में मिलाया गया। ठीक है, बाकी आपको कुछ याद नहीं रखना है। और सताईस हज़ार समथिंग पहले इसका एरिया था, बिलासपुर को मिलाकर ये कितना बना, अट्ठाईस हज़ार। तो ओके, तो यहाँ पे आपको दो ईयर याद रखनी है, एक सौ एक उन्नीस सौ चौवन, एक उन्नीस सौ साठ। उन्नीस सौ चौवन में क्या हुआ गाइस, उन्नीस सौ चौवन में बिलासपुर को हिमाचल प्रदेश में मिलाया गया और उन्नीस सौ साठ को डिस्ट्रिक्ट किन्नौर को हिमाचल प्रदेश में मिलाया गया। हालांकि इसके अलावा आगे जो बाकी डिस्ट्रिक्ट है वो मैं अभी वीडियो में आगे आपको बताने वाला हूँ, लेकिन ये दो डेट आपको एक साथ याद रखनी है। गाइस क्या ना, पढ़ तो सभी सकते हैं, लेकिन आप इस तरह से पढ़े कि आप जब एग्जाम के टाइम में इनको रिकॉग्नाइज कर पाएँ, इस तरह से पढ़े ताकि आपको याद रहें। तो दो डिस्ट्रिक्ट है आपको बिल्कुल इसी तरह से याद रखने हैं ना। उन्नीस सौ चौवन में कौन मिला, बिलासपुर, और उन्नीस सौ साठ में कौन सा डिस्ट्रिक्ट हिमाचल प्रदेश में मिला, किन्नौर। गाइज इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट डेट आपको याद रखनी है, वो है उन्नीस सौ छप्पन। अब उन्नीस सौ छप्पन में क्या हुआ गाइज, उन्नीस सौ छप्पन में हिमाचल प्रदेश को फिर से केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया है ना, और बजरंग बहादुर इस केंद्र शासित प्रदेश के पहले उपराज्यपाल बने। अब देखिए शायद कंफ्यूज नहीं होना है। सबसे पहले उन्नीस सौ अड़तालीस में हिमाचल प्रदेश बना, क्या बना, मुख्य आयुक्त क्षेत्र, कब तक, कुंजा तक, इक्यावन तक। इक्यावन में क्या बना, गौ राज्यों का क्षेत्र प्रदेश, गौ श्रेणी का राज्य है ना। लेकिन उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक ही ये गौ श्रेणी का बना, लेकिन उन्नीस सौ छप्पन में फिर से इसको चेंज करके क्या बनाया गया, केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। ओके, तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि उन्नीस सौ छप्पन को हिमाचल प्रदेश को केंद्र शासित बनाया गया। ना जाने कितनी बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है। इसके साथ ही मैं एक चीज़ और आपको बताना चाहता हूँ, हालांकि ये फिर से वही वो कि डीप कॉन्सेप्ट के लिए है ना। उन्नीस सौ छप्पन में एक गठन आयोग गठन किया जिसका नाम था राज्य पुनर्गठन आयोग, जिसके तीन सदस्य थे। पहले थे justice Fazal Ali, H N Kunzru और के एम पनीकर। ये जो तीन सदस्य थे इनको स्टेट रिकॉग्नाइजेशन कमीशन बोलते हैं इसको, उन्नीस सौ छप्पन में बना था। तो ये तीन इसके सदस्य थे, फजल अली, एच एन कुंजरो और के एम पनीकर। इन्होंने जो है क्या अपना रिकमेंडेशन रखी, इन्होंने सिफारिश रखी कि भाई हिमाचल प्रदेश को दो के मुकाबले एक मत से हिमाचल को पंजाब में ही शामिल करने की सिफारिश दी कि मतलब हिमाचल प्रदेश को अलग राज्य नहीं बनाना, इसको पंजाब में ही रहने दो। आप जानते हैं, अभी मैंने आपको पहले बताया ना, हिमाचल प्रदेश पंजाब का ही एक क्या था, हिस्सा था। ओके, तो साथियों, लेकिन डॉक्टर वाई एस परमार के लगातार प्रयासों के बल से, उनकी मेहनत से हिमाचल प्रदेश अपना अस्तित्व बचाए रखने में कामयाब हुआ और हिमाचल प्रदेश को जो है केंद्र शासित। तो ओके, तो अब बढ़ते हैं आगे।
तो उन्नीस सौ छप्पन में हिमाचल प्रदेश को क्या बनाया गया? केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। इसके साथ ही गाइज आपको याद रखना है कि जब उन्नीस सौ छप्पन को हिमाचल प्रदेश को केंद्र शासित बनाया गया, उसके बाद जो जनरल मेजर जनरल हिम्मत सिंह थे उनकी जगह पर बजरंग बहादुर केंद्र शासित प्रदेश के पहले उपराज्यपाल बने। तो अब आपको याद कैसे रखना है, अगर आपसे पूछे कि हिमाचल प्रदेश के केंद्र शासित जब बना था उस समय उपराज्यपाल कौन से थे, तो बजरंग बहादुर था। अगर आपसे पूछे कि हिमाचल प्रदेश के पहले उपराज्यपाल कौन थे, तो गाइज ये नहीं आएगा, ठीक है। पहले उपराज्यपाल जो है आपके मेजर जनरल हिम्मत सिंह ही थे और एग्जाम में 99% चांस में वही पूछा जाता है, मेजर जनरल हिम्मत सिंह ही। ओके, नेक्स्ट है क्षेत्रीय परिषद। अब गाइस उन्नीस सौ छप्पन में क्या हुआ, जब ये जो मैं आपको बता रहा था पहले आयोग की सिफारिश है कि इसको पंजाब में ही रहने दो, तो जो हिमाचल प्रदेश से ये जो विधानसभा थी, जो उन्नीस सौ बावन में विधानसभा के जो इलेक्शन हुए थे विधानसभा के लिए, उसको टर्मिनेट किया गया, ख़त्म किया गया और उसकी जगह पर फिर क्षेत्रीय परिषद बनाई गई। इक्यालीस सदस्यीय क्षेत्र परिषद बनाई। आपको इसमें कुछ याद नहीं रखना है, आपको सिर्फ एक व्यक्ति का नाम याद रखना है, वो है ठाकुर करम सिंह। ठाकुर करम सिंह जो की मंडी से नेतृत्व करते थे, इनको जो है क्षेत्रीय परिषद का प्रथम अध्यक्ष चुना गया। ऐसा समझिए कि जिस तरह की जो सीएम होता है वाई एस परमार जी थे, उसी तरह की पावर रखते थे ये, लगभग लगभग उसी तरह, बिल्कुल वैसी नहीं लेकिन उसी तरह के ही थे ठाकुर करम सिंह। आपको ये या, याद राम रखना है, तो क्षेत्रीय परिषद में आपको ये याद रखना है। किन्नौर जो छठा जिला है, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया कि हिमाचल को इसमें बनाया गया। ये महासू जिले की चीनी तहसील, इसको बोलते थे बुशहर की चीनी तहसील, बुशहर की चीनी, बुशहर की चीनी मतलब जो रामपुर बुशहर है उसकी ही तहसील थी, ये चीनी तहसील थी। तो ये किन्नौर था, उन्नीस सौ साठ में इसको मिलाया गया था, उन्नीस सौ चौवन में बिलासपुर को मिलाया गया था। अब जो एक और चीज़ आपको याद रखनी है, डेट वो है नाइनटीन सिक्सटी सिक्स। उन्नीस सौ छियासठ में क्या होता है गाइस कि पंजाब का पुनर्गठन होता है, ठीक है। पंजाब के पुनर्गठन से क्या होता है कि जो पहाड़ के हमारे पहाड़ी ज़िले हैं वो हमारे को मिल जाते हैं। तो एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को पंजाब के पुनर्गठन के बाद कांगड़ा, शिमला, कुल्लू, लाहौल स्पीति, नालागढ़, डलहौजी, होशियारपुर से ऊना, कंडाघाट आदि क्षेत्र हिमाचल प्रदेश में शामिल हुए। हिमाचल प्रदेश का क्षेत्रफल पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर हो गया और जिलों की संख्या बढ़कर छः से दस हो गई। उन्नीस सौ सतासठ को चुनाव में विधानसभा की इक्यालीस में से अड़सठ हो गई, ठीक है, सीट्स भी इंक्रीज हो गई। तो आपको सिंपली कुल मिलाकर याद क्या रखना है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, पहले चार जिले थे, फिर बिलासपुर उन्नीस सौ चौवन में बना, पाँच हो गए, फिर उन्नीस सौ छियासठ नाइनटीन सिक्सटी में किन्नौर बना, टोटल कितने हो गए छः। लेकिन उन्नीस सौ सिक्सटी सिक्स में एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में चार जिले और आए और ये छः चार कितने हो गए, दस डिस्ट्रिक्ट बन गए। आ रहे ना समझ? तो चार जिले कौन कौन आए, कांगड़ा या शिमला या कुल्लू या लाहौल स्पीति आया। अब आप यहाँ पे कंफ्यूजन होगी सर शिमला कहाँ से आ गया, यहाँ पे शिमला तो हमने अपने महासू कहा था। तो गाइस वो उस टाइम प्रॉपर शिमला नहीं था, कुछ एक हिस्सा था, इसको फिर से बाद में जो है पुनर्गठन करके इस शिमला जिला बताया था, जो मैं अभी आपको आगे बताने वाला हूँ। चार जिले आपको याद रखने कौन कौन से आए थे, कांगड़ा, शिमला, कुल्लू, लाहौल स्पीति आया था। ओके, तो ये चार जिले आए थे उन्नीस सौ छियासठ में, और उन्नीस सौ छियासठ में ही क्या हुआ कि जो विधानसभा की सीटें हैं उनको बढ़ाकर सिक्सटी एट किया गया था। ओके, और।
पूर्ण राज्यों की प्राप्ति की बात अगर हम करें तो पूर्ण राज्यों की प्राप्ति इस तरह की है कि जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ को हिमाचल प्रदेश विधानसभा ने एकमत होकर प्रस्ताव पास किया कि राज्यों को पूर्ण राज्यों का दर्जा देने की मांग की जाए और 18 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी को भारतीय संसद ने एकमत से हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य के प्रस्ताव को पारित किया। 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को भारत की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने शिमला के रिज मैदान पर प्रदेश को देश का अठारहवां पूर्ण राज्य बनाने की घोषणा की। 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को हिमाचल प्रदेश को देश का अठारहवां पूर्ण राज्य बनाया गया और डॉक्टर वाई एस परमार जी पूर्ण राज्य प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री बने। 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा मिलने के बाद एस चक्रवर्ती जी को हिमाचल प्रदेश का प्रथम राज्यपाल बनाया गया और यही चीज़ मैं आपको पहले ही बता दिया है। ओके, तो इसमें आपको सिंपली याद रखना है, हालांकि इतना इजी एग्जाम में नहीं पूछते क्योंकि सभी को ही पता होता है, तो यहाँ से क्वेश्चन बनने के कम चांस है। सिर्फ एक चीज़, एक पॉइंट आपको याद रखना वो ये है कि एस चक्रवर्ती हिमाचल प्रदेश के प्रथम राज्यपाल थे। फिर से मैं पॉइंट रिपोर्ट रिपीट कर रहा हूँ गाइज कि क्वेश्चन अगर इस तरह का हिमाचल प्रदेश का प्रथम उपराज्यपाल कौन था, तो आपको ध्यान रखना है मेजर जनरल हिम्मत सिंह होंगे। लेकिन अगर राज्यपाल पूछे तब जो है एस चक्रवर्ती होगा। अगर पूछे कि केंद्र शासित, जब हिमाचल प्रदेश केंद्र शासित था तो उस समय उपराज्यपाल कौन थे, तब आपको याद रखना है तब कौन थे, बजरंग बहादुर थे। ओके, तो इसमें ज़्यादा आपको याद रखना है, ये तो आपको पता ही होगा कि जब हिमाचल प्रदेश स्टेट बना था, पूर्ण राज्य बना था, तो वो कितने नंबर का स्टेट बना था, तो अठारहवें नंबर का राज्य बना था। ओके, तो जिलों का पुनर्गठन के बारे में अब आप समझिए, क्योंकि दस जिले थे यहाँ, देखिए उन्नीस सौ बहत्तर की बात हो रही है, उन्नीस सौ इकहत्तर बहत्तर की। पूर्ण राज्य बनते ही समय हिमाचल प्रदेश में दस जिले थे, लेकिन उन्नीस सौ बहत्तर में जिलों का पुनर्गठन किया गया, उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया। तो कांगड़ा जिले को विभाजित करके ऊना और हमीरपुर बनाया गया, तो ऊना और हमीरपुर जो है कांगड़ा को ही तोड़कर विभाजित करके बनाए गए। वहीं शिमला महासू को पुनर्गठन करके शिमला और सोलन जिलों का निर्माण किया गया। जो शिमला जिला उन्नीस सौ छियासठ में बना था और महासू जो जिला था वो जो है उन्नीस सौ अड़तालीस को ही बन चुका था। इन दोनों को ही पुनर्गठन करके दो नए डिस्ट्रिक्ट्स बनाए गए, मतलब क्षेत्रों को इंटरचेंज करके, मतलब जगह डिस्ट्रिक्ट वही थे, महासू और शिमला, सोलन और शिमला ही था, लेकिन कुछ एक एरियाज़ को इंटरचेंज करके शिमला और सोलन जिलों का निर्माण किया गया। आज हिमाचल प्रदेश में बारह जिले हैं और आप सभी जानते हैं कि ये जिले कौन-कौन से हैं। ओके, अब बढ़ते हैं वीडियो के नेक्स्ट सेगमेंट की ओर, जो कि है कार्यपालिका, विधानपालिका और न्यायपालिका। तो गाइज इस वीडियो में हम पूरा प्रशासन कवर करने वाले हैं। अगर आप लोगों का प्यार मिलता रहा वीडियो पे, अगर आप लाइक करेंगे, शेयर करेंगे वीडियो और अपने सुझाव हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, क्या हमें ये सीरीज़ आगे चालू करनी है। अगर आपका सहयोग मिलेगा, प्यार मिलेगा, सबसे ज़रूरी तो वही होता ना गाइज, आपका सहयोग कितना मिलता है, क्या हम आप हमसे इंटरेक्ट हो पा रहे हैं। अगर ऐसा है तभी हम आपके लिए नए वीडियो बनाते रहेंगे। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि जो हमने आज आपके लिए करवाया है, एडमिनिस्ट्रेशन करवाया है, इसके बेस्ट एमसीक्यू लगभग पचास एमसीक्यू लेकर आएंगे। तो उसके लिए आपको वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना है, लाइक करना है, शेयर करना है यार, जो बाकी भाई है, बाकी साथी है, उनके साथ आप इस वीडियो को शेयर करें, ठीक है।
तो अब अगर हम राज्यपाल की बात करें तो राज्यपाल में आपको याद रखना है कि जो राज्यपाल राज्य का मुखिया होता है, आप जानते हैं पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को प्रदेश को पूर्ण राज्य दर्जा मिलने के बाद जो एस चक्रवर्ती वो हिमाचल प्रदेश के पहले राज्यपाल बने। शीला कौल हिमाचल प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल बनी थी, है ना। इसके साथ ही सुरेंद्र नाथ ऐसे राज्यपाल बने थे जो कार्यकाल के दौरान ही दिवंगत हो गए थे। इनकी मतलब कार्यकाल के दौरान ही किसी कारणवश मृत्यु हो गई थी। इन तीन नाम को याद रखना है। एस चक्रवर्ती तो आपको पता ही है, याद रखना ही रखना है, बिल्कुल पॉइंट टिक कर लीजिए, बिल्कुल इंपॉर्टेंट नाम है क्योंकि पहले राज्यपाल थे। शीला कौल आपको याद रखना है क्योंकि फर्स्ट लेडी थी, फर्स्ट वीमेन गवर्नर थी हिमाचल प्रदेश की, तो शीला कौल भी याद रखना है। डॉक्टर सुरेंद्र नाथ जी को भी आपने याद रखना है क्योंकि कार्यकाल के दौरान ये दिवंगत हो गए थे। अब मुख्यमंत्री की बात करें तो डॉक्टर वाई एस परमार जी प्रथम मुख्यमंत्री थे। और आपको जो एक चीज़ और याद रखनी है वो है ठाकुर रामलाल। ठाकुर रामलाल जो है तीन वर्षों की सबसे कम अवधि तक सीएम रहे थे। ये क्वेश्चन उतना इंपॉर्टेंट तो नहीं है, फिर भी यार याद रख लो इसमें क्या है, ठाकुर रामलाल सबसे कम अवधि तक सीएम रहे थे। ठाकुर रामलाल के बारे में एक और जो इंटरेस्टिंग फैक्ट्स है कि ठाकुर रामलाल एक ऐसे एकमात्र व्यक्ति थे जो हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री रहने के साथ साथ किसी अन्य स्टेट के राज्यपाल भी रहे हैं। तो किस स्टेट के थे? तो गाइस ये आंध्र प्रदेश के राज्यपाल रहे हैं, जहाँ पर उन्होंने सरकार को भी भंग किया था। एन टी रामाराव की सरकार थी, उसको उन्होंने किसी कारणवश भंग भी किया था। तो ओके, क्वेश्चन इस तरह से बनते हैं कि प्रदेश के वो कौन से व्यक्ति थे जो हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री रहने के साथ साथ एक अन्य राज्य के राज्यपाल भी रहे हैं, तो वो ठाकुर राज्यपाल है। ओके, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि श्री वीरभद्र सिंह हिमाचल सबसे अधिक समय तक हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हैं। अभी रिसेंटली उनका निधन हुआ है। ओके, तो बढ़ते हैं नेक्स्ट सेगमेंट की ओर, वो है लोकसभा। क्वेश्चन आता है कि हिमाचल प्रदेश में लोकसभा की कितनी सीटें हैं? चार सीटें हैं। राज्यसभा की कितनी है? तीन है। और जो लेजिस्लेटिव असेंबली की सीट्स कितनी है? तो सिक्सटी एट है। तो ये बिल्कुल बच्चों वाला क्वेश्चन है, ना ही आ, मैं इन पे अपना टाइम देना चाहता हूँ। हालांकि गाइस इसको आप लाइटली ना लें हैं, जो ये पुलिस का एग्ज़ाम है या इस तरह के जो अन्य एग्ज़ाम होते हैं उसमें कई बार ये क्वेश्चन पूछ भी लेते हैं कि हिमाचल प्रदेश में कितने सीट्स है लोकसभा के। ठीक है, इस इसमें आपको याद रखना है जो आप बर्डिंग पे ध्यान दें। अगर इस तरह से पूछा जाता है एग्जाम में कि हिमाचल प्रदेश में कुल संसद के लिए कितने, संसद की कितनी सीटें, तो गाइस तब सात होगा अगर संसद बर्ड हो, क्योंकि आप जानते हैं लोकसभा और राज्यसभा संसद के ही दो सदन है, टोटल सात हो गई। अगर पर्टिकुलरली नए मेंशन मेंशन किया होगा कि लोकसभा तब चार होगा, अगर राज्यसभा तो तीन होगा, तो इसमें ज़्यादा है नहीं बताने के लिए। तो नेक्स्ट अगर हम बढ़ें तो वो राज्यसभा है। चीज़ बताना मैं भूल गया साथियों, माफ़ी चाहूँगा। लोकसभा में हिमाचल का प्रतिनिधित्व करने वाली पहली महिला गाइस कौन सी थी? राजकुमारी अमृत कौर। राजकुमारी अमृत कौर हिमाचल प्रदेश की प्रथम क्या थी, ये सांसद थी जो लोकसभा गई और ये आगे चलकर इंडिया की पहली हेल्थ मिनिस्टर भी बनी। ठीक है, स्वास्थ्य मंत्री भी बनी। भारत की पहली स्वास्थ्य मंत्री कौन थी? तो राजकुमारी अमृत कौर थी।
नेक्स्ट अगर हम बात करें विधानसभा की तो गाइस विधानसभा के आप जानते हैं कि 68 सीट्स है वर्तमान में, और उन 68 सीट्स में आपको जो याद रखना है कि वो कौन से डिस्ट्रिक्ट में कितनी सीट्स है वो भी मैं आपको वीडियो में आगे बताने वाला हूँ। फिलहाल आपको ये चीज़ याद रखनी है कि लाहौल स्पीति का हिक्कम जो है, हिक्कम पोलिंग स्टेशन जो है वो एशिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र है। इसकी ऊंचाई लगभग पंद्रह हज़ार फुट है। तो हिक्किम को आपको याद रखना है। इसके अलावा का जो यहाँ पे दिख रहा है आपको का मतदा, मतदान केंद्र का एक हिक्कम है, हिक्कम सबसे ऊंचा जो का है ये सबसे छोटा मतदान केंद्र है। यहाँ पे मात्र सोलह पंजीकृत मतदाता है। ये दो आपको याद रखना है, हो सकता है एग्जाम में पूछा जाए, है ना। अब यहाँ पे आपको ये चीज़ याद रखनी है कि कौन से डिस्ट्रिक्ट में कितनी सीट्स है। बहुत बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। किस तरह से पूछा जाता है, ज़्यादातर चांसेस के ऐसे रहते हैं जैसे कांगड़ा में पूछा जाएगा तो जैसे आप जानते हैं कांगड़ा में कितनी सीट है, पंद्रह सीट है, पंद्रह ऑप्शन में ही ना नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि ज़्यादातर जिनको थोड़ा बहुत आइडिया नहीं है वो तो ए बी सी में टिक करेंगे, डी ऑप्शन होगा कि नन ऑफ द अबव. तो इस क्वेश्चन को बिल्कुल सिंपल तरीके से पूछा जाता है आयोग के द्वारा, या पुलिस के लिए भी अगर पूछा जाए, टेट के लिए भी पूछा जाए, तो किसी में भी पूछा जाए तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, तो आपको बिल्कुल सीरियसली बिल्कुल ध्यानपूर्वक सोचना है। अब इसको कैसे लर्न करना है ताकि आप कभी भी ना भूले, तो आपको सिंपल याद रखना है, तीन डिस्ट्रिक्टों का बिल्कुल ईजिली याद रखना है। कांगड़ा पंद्रह, मंडी दस, शिमला आठ, ये तीन हो गए ना, ये तीन तो बिल्कुल याद ही रहेंगे ना यार। ऐसे भी आपको याद रखना है कि कांगड़ा सबसे बड़ा जिला है, कैसे जनसंख्या के हिसाब से पॉपुलेशन ज़्यादा, तो यहाँ पे सीट्स भी ज़्यादा है, पंद्रह है। मंडी, मंडी में कितनी है, दस है, ठीक है। शिमला, शिमला में कितनी, आठ है, ओके, तीन हो गए। अब जो ये पांच जिले ऐसे हैं जहाँ पे पाँच पाँच है, पांच जिले ऐसे हैं जहाँ पे पाँच पाँच सीट्स है, वो पांच जिले कौन कौन से ये है आपके सामने, ऊना, सोलन, सिरमौर, हमीरपुर, चंबा। ये पांच जिले जहाँ पे पांच है, इन पांच को आपको याद रखना है बस, बाकी कुछ याद नहीं रखना। सच्ची बोल रहा हूँ दोस्तों, मजाक नहीं कर रहा हूँ। पांच जिलों के नाम याद रखो बस, बाकी कुछ याद नहीं रखो। टोटल जिले कितने हैं, बारह है, ओके। उन पांच में से ये इन, अगर इन आपको इन पांच का याद रखना है तो इन पांच में पाँच पाँच है, बाकी मैंने भी आपको तीन ऊपर बताया, पाँच तीन कितने आठ हो गए, बाकी जो चार बचे आपके वो आपको मैं अभी आगे बताने वाला हूँ। तो पांच जिले कौन कौन से हुए आपके, ऊना हो गया आपका, सोलन हो गया, सिरमौर हो गया, हमीरपुर हो गया, चंबा। ये पांच जिले ऐसे हैं जहाँ पे कितनी सीट्स है, टोटल पाँच सीट है। अब देखिए चार की बात करें, कुल्लू और बिलासपुर दो ऐसे जिले जहाँ पे चार चार है, ठीक है, और किन्नौर और लोग लाहौल स्पीति में तो एक एक है, तो ये तो आपको ईजिली याद रहेगा। तो इसीलिए मैं आपको बता रहा था साथियों, बारह जिलों में जो तीन जिले हैं, मंडी में कितनी है दस है, शिमला में कितनी है आठ है, कांगड़ा में कितनी है पंद्रह है, तीन जिले हो गए। और कुल्लू और बिलासपुर में मैंने आपको अभी अभी बताया कितनी है, चार चार है। तो बाकी बचे पांच जिले, तो उन पांच जिलों में है पांच पांच सीटें। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ये पांच जिले कौन कौन से हैं, ये है ऊना, सोलन, सिरमौर, हमीरपुर, चंबा, और इन पांचों जिलों में पांच पांच विधानसभा की सीटें हैं, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो मंडलों की बात करें तो आप जानते हैं हिमाचल प्रदेश में कितने मंडल है, तीन मंडल है, शिमला, मंडी, कांगड़ा, और इनके मुख्यालय भी आपको पता है यहीं पे ही है।
अब हम आ चुके हैं वीडियो के लास्ट सेगमेंट की ओर, जो है कि विधानसभा के अध्यक्ष कौन है, उपाध्यक्ष कौन है, है ना। ये भी डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जा, जाता है कि हिमाचल विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, तो प्रथम अध्यक्ष जयवंत राम थे। नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। जो बाकी यहाँ पे अन्य है जैसे ठाकुर सेन नेगी जो हिमाचल प्रदेश के सबसे ऐसे विधानसभा अध्यक्ष सबसे अधिक अवधि तक रहे, मतलब सबसे ज़्यादा टाइम तक, जैसे वीरभद्र सिंह सीएम रहे सबसे ज़्यादा टाइम तक, वैसे ही ठाकुर सेन नेगी थे जो सबसे अधिक समय तक विधानसभा के क्या रहे, अध्यक्ष रहे। ठीक है, तो साथियों जो विधानसभा अध्यक्ष है जयवंत राम जो है, ये हिमाचल प्रदेश के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष है। बाकी आपको कुछ याद नहीं रखना, जैसे जैसे नीति यहाँ पे एक चीज़ है कि विद्या स्टोक्स प्रदेश की पहली महिला अध्यक्ष, ये भी पूछा जा सकता है। ठीक है, तो मेनली आपको जयवंत राम का ही पूछा जाएगा, अगर किसी एक केस में विद्या स्टोक्स का भी पूछा जा सकता है कि पहली लेडीज़। अगर हम विधानसभा उपाध्यक्ष की बात करें तो जो डिप्टी स्पीकर है हिमाचल प्रदेश के प्रथम वो कौन से थे, कृष्ण चंद्र थे। तो जैसे आपको जयवंत राम याद रह गया ना कि प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे, जयवंत राम थे, उसी तरह से उपाध्यक्ष कौन थे, कृष्ण चंद्र थे। ओके, विधानसभा सेक्रेटरी की बात करें तो एन सी नंदी जो है हिमाचल प्रदेश विधानसभा के प्रथम सचिव थे। मुख्य सचिव कौन थे, के एल मेहता थे, हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्य सचिव यानी कि चीफ सेक्रेटरी। गाइस इनको आप बिल्कुल भी लाइटली ना लें, मैं एक बार फिर से आपको ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट है बताना चाहूँगा। ये चीज़ें एग्जाम में आती है क्योंकि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जैसे प्रशासन पढ़ेंगे ना तो ये जो अभी तक मैंने आपको बताया इसको तो सीरियसली पढ़ेंगे, लेकिन इनको स्किप कर लेते हैं क्योंकि वीडियो के और इस चैप्टर के लास्ट में, लास्ट सेक्शन में और यहीं से क्वेश्चन पूछते हैं, जैसे जयवंत राम का पूछा जाएगा या कृष्ण चंद्र जी के बारे में पूछा जाएगा। ठीक है, तो आपको याद रखना है जैसे विधानसभा सेक्रेटरी कौन थे जिनको सचिव कहते हैं, एन सी नंदी थे। चीफ सेक्रेटरी कौन थे, मुख्य सचिव, तो वो के एल मेहता थे। ओके, अगर हम न्यायपालिका की बात करें तो 15 अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हिमाचल प्रदेश में न्यायिक कमिश्नर जरूर था, लेकिन मुख्य रूप से हिमाचल प्रदेश में जो हिमाचल प्रदेश का न्यायालय उसने काम किया था पंच जब उच्च न्यायालय बना था। उच्च न्यायालय कब बना था, 25 फरवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को पूर्ण राज्यत्व प्राप्त करने पर हिमाचल प्रदेश में त्रिस्तरीय हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थापना की गई। तो कब की गई, उन्नीस सौ इकहत्तर में, जब उच्च न्यायालय बनाए का गठन किया गया शिमला में, उसके बाद ही हिमाचल प्रदेश में जुडिशरी ने रफ्तार पकड़ी। ठीक है, तो क्वेश्चन आता है कि हिमाचल प्रदेश के प्रथम न्यायमूर्ति कौन थे उच्च न्यायालय के, तो मिर्ज़ा हमीदुल्ला बेग। आपने ये नाम भी बहुत बार पढ़ा होगा कि मिर्ज़ा हमीदुल्ला बेग हिमाचल प्रदेश के पहले मुख्य न्यायाधीश थे। ओके, तो अगला है श्री मेहरचंद के बारे में, जो कांगड़ा के श्री मेहरचंद जी थे, मेहरचंद महाजन जी थे, ये गाइस एक ऐसे एकमात्र व्यक्ति थे जो भारत के सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं और उन्नीस सौ चौवन में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं। यानी कि जो सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट के साथ साथ ये सुप्रीम कोर्ट दोनों के जज ये रह चुके हैं। ठीक है, हमारे लिए भी गर्व की बात है और आपको ये नाम भी याद रखना है।
इसके अलावा एक अन्य नाम है जो आपको यहाँ पे याद रखना है, न्यायमूर्ति लीला सेठ का। न्यायमूर्ति लीला सेठ जो थी, लीला सेठ भारत के किसी भी उच्च न्यायालय की सर्वप्रथम पहली महिला मुख्य न्यायाधीश थी। तो आपको याद रखना है कि हिमाचल प्रदेश की पहली मुख्य लेडीज़ जो जज है वो कौन थी, महिला न्यायाधीश, तो वो थी लीला सेठ। ठीक है, जैसे शीला कौल पढ़ा था ना आपने पहले, शीला कौल क्या थी, पहली राज्यपाल थी, महिला राज्यपाल। उसी तरह से लीला सेठ जी क्या है, ये न्यायमूर्ति थी, महिला न्यायमूर्ति। ओके, अब जो ज्यूडिशियल कमीशन के बारे में अगर पढ़ें तो ज्यूडिशियल कमिश्नर क्या है कि जो न्यायिक आयुक्त थे श्री टी आर रामभद्रन, जो हिमाचल प्रदेश के प्रथम न्यायिक आयुक्त थे, ये आपको याद। अब अगर हम अवार्ड की बात करें, सम्मान की बात करें, ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है कि कौन सा अवार्ड किसने जीता था, तो ये भी आपको याद रखना है। तो सुरक्षा हिमाचल प्रदेश के सैनिकों ने अभी तक सैकड़ों बहादुरों के पदक, बहादुरी के पदक प्राप्त कर लिए हैं, जिसमें कि दो विक्टोरिया क्रॉस अवार्ड, चार परमवीर चक्र, एक अशोक चक्र, पंद्रह महावीर चक्र, ठीक है, और अस्सी वीर चक्र शामिल है। तो अब इसको याद कैसे करना है, पूरे कोई तो याद कर नहीं सकते, एग्जाम में कैसे पूछते हैं, क्या क्वेश्चन बनते हैं वो आपको बताने वाला हूँ। विक्टोरिया क्रॉस की बात करें तो गाइस दो व्यक्तियों को अभी तक ये मिल चुका है। पहला जो है भोरज हमीरपुर के जिले के स्वर्गीय जमादार लाला राम को मिला था। कब मिला था? फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान जो पहला विश्व युद्ध हुआ था 1914 से 1918 के बीच में। दूसरा जो विश्व युद्ध हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस से उन्नीस सौ पैंतालीस के बीच में, उसमें भी घुमारवीं बिलासपुर, जो घुमारवीं बिलासपुर का क्षेत्र है, वहाँ के मेजर जनरल भंडारी राम जो हिमाचल प्रदेश के दूसरे विक्टोरिया क्रॉस विजेता है। तो दोनों का आपको याद रखना है। पहला जो है जमा, जमादार लाला राम हिमाचल प्रदेश के प्रथम विक्टोरिया क्रॉस विजेता है, जबकि मेजर जनरल भंडारी राम हिमाचल प्रदेश के दूसरे विक्टोरिया क्रॉस विजेता है। बिल्कुल आपको अच्छी तरह से याद रखना है। परमवीर चक्र विजेता की बात करें साथियों, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि हिमाचल प्रदेश में चार व्यक्तियों को अभी तक जो है परमवीर चक्र सम्मानित किया गया है। वो चार कौन कौन है जिनको आपको याद रखना है। पहला तो आपको कांगड़ा के मेजर सोमनाथ शर्मा जी के बारे में नाम याद रखना है। इनको सर्वप्रथम पहला प्रथम परमवीर चक्र विजेता है ये। उन्हें यह पुरस्कार मरणोपरांत दिया गया था। मेजर सोमनाथ शर्मा ने तीन नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को कश्मीर ऑपरेशन के दौरान श्रीनगर शहर तथा हवाई अड्डे को पाकिस्तान आक्रमण से बचाने खातिर अपना सर्वोच्च बलिदान दिया था। इस कारण इनको जो है सर्वप्रथम परमवीर चक्र दिया गया था। इसके अलावा गोरखा राइफल से संबंध रखने वाले कैप्टन धन सिंह थापा भी परमवीर चक्र से सम्मानित किए जा चुके हैं। कांगड़ा के कैप्टन विक्रम बत्रा, जिनको कारगिल ऑपरेशन के दौरान उन्नीस सौ निन्यानवे में नाइनटीन नाइन्टी नाइन में अवार्ड दिया गया था, और बिलासपुर के राइफलमैन संजय कुमार को भी इसी में ही जो कारगिल युद्ध हुआ था इसके अदम्य शौर्य के लिए दिया गया था। तो चार नाम आपको याद रखने हैं, क्योंकि अभी तक जो है चार चार व्यक्तियों को हिमाचल प्रदेश में परमवीर चक्र दिया जा चुका है। पहला है कांगड़ा के सोमनाथ शर्मा, दूसरा है धन सिंह थापा, तीसरा है विक्रम बत्रा, चौथा है राइफल कुमार, राइफलमैन संजय कुमार। ओके, तो आपको यह नाम रखना है, किसी भी तरह से पूछा जा जा सकता है ये। अब महावीर चक्र की बात करें तो महावीर चक्र के सर्वप्रथम किसको दिया गया था? तो लेफ्टिनेंट कर्नल कमान सिंह को दिया गया था ये। तो के लेफ्टिनेंट कर्नल कमान सिंह हिमाचल प्रदेश के प्रथम महावीर चक्र विजेता है। इस तरह से अगर वीर चक्र की बात करें तो वीर चक्र जो दिया गया था लाहौल स्पीति के हवलदार तोपगे को दिया गया था। तो हवलदार तोपगे हिमाचल प्रदेश के प्रथम वीर चक्र विजेता है। तो ओके साथियों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। हमने पूरा प्रयास किया कि आपको हर एक कॉन्सेप्ट अच्छी तरह से समझाए। वीडियो लंबी बनी। और एक चीज़ मैं ये यहाँ पे ज़रूर मेंशन करना चाहता हूँ, अगर ऐसा मेरा कोई भाई है, कोई साथी है जिसने स्टार्टिंग से लेकर अभी तक लगातार वीडियो को वॉच कर रहा था बिना स्किप किए, तो उसका दिल की गहराइयों से बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद करते हैं ईश्वर से कि आपको ज़रूर सफलता हासिल हो, क्योंकि आपकी पेशेंस को हम भी दिल से सलाम करते हैं। तो साथियों, कमेंट में ज़रूर अपनी राय दें कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करने के साथ साथ गाइस शेयर करना बिल्कुल ना भूले अपने साथियों के साथ, अपने सहयोगियों के साथ जो भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, कमेंट में ज़रूर बताइए साथियों कि आपको वीडियो कैसी लगी, क्या हम इस सीरीज़ को आगे भी ये जारी रखना चाहेंगे, तो आप अपनी राय कमेंट में ज़रूर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद।